Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आप भी चाहते हैं स्नैपचैट पर अपनी दूसरी आईडी को लॉगिन करना, तो आप अपने स्नैपचैट पर दूसरी आईडी को लॉगिन कैसे कीजिएगा, दो दो अकाउंट है जो कैसे यूज कीजिएगा, तो आप इस वीडियो को देखते रहिए। तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में स्नैपचैट को ओपन करना है। तो चलिए मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। तो स्नैपचैट के ओपन होने के बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस है जो देखने को मिलेगा। तो इसके बाद आपको ऊपर में प्रोफाइल पे क्लिक कर देना है। तो प्रोफाइल पे क्लिक करने के बाद आपको स्नैपचैट की जो आपकी पहली आईडी है या पहला अकाउंट है जो आपको यहाँ पर शो हो रहा होगा। तो जैसा कि आप स्नैपचैट पर अपनी दूसरी आईडी को लॉगिन करना चाहते हैं, आप अपने यहाँ पर स्नैपचैट के अकाउंट को स्विच करना चाहते हैं, तो आपको ऊपर में जो सेटिंग है सेटिंग पे क्लिक करना होगा। और इसके बाद आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करके आना है, जहाँ पे आपको लॉग आउट का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको लॉग आउट पे क्लिक कर देना है। और आपको यहाँ पर कंफर्म करने के लिए लॉग आउट पे फिर से क्लिक करना है। आपका जो पहली आईडी है जो यहाँ पर लॉग आउट हो जाएगी। तो इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर जैसा कि दूसरी आईडी को दूसरे अकाउंट को आप लॉगिन करना चाहते थे, तो आपको स्विच अकाउंट है इस पे क्लिक करना है। और स्विच अकाउंट पे क्लिक करने के बाद आप लॉगिन वाले ऑप्शन में आ जाते हैं। तो यहाँ पे आपका जो दूसरी आईडी का जो भी यूजर नेम या ईमेल आईडी या फ़ोन नंबर है आपको यहाँ पर टाइप कर देना है। तो आप यहाँ पर अपना पासवर्ड है जो डाल दीजिएगा और लॉगिन पे क्लिक कर दीजिएगा। अगर आपको पासवर्ड याद नहीं है तो आपको फॉरगेट your password है इस पर क्लिक कर देना है। और आप यहाँ पर बाई फ़ोन या बाई ईमेल कोई भी सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं बाई फ़ोन क्लिक करता हूँ तो आपको यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर शो हो जाएगा और आपको यहाँ पर सबमिट पे क्लिक कर देना है। तो इसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया गया होगा, तो आपको यहाँ पर ओटीपी डालकर वेरीफाई है जो कर लेना है। और ओटीपी डालने के बाद आपका यहाँ पर ऑटोमेटिक वेरीफाई हो जाएगा। इसके बाद आपका यहाँ पर स्नैपचैट की जो दूसरी आईडी है जो लॉगिन हो जाती है। तो इस तरह से आप बहुत ही आसानी से अपने स्नैपचैट पर अपनी दूसरी आईडी को लॉगिन कर सकते हैं और उसे यूज कर सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।